नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं RCN today. आइए जान लेते हैं अभी के latest update के बारे में। पहली अपडेट UPSSSC की है। वीडियो को पूरा देखने के पहले वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाए। जैसा कि आपको मालूम होगा कि मेरे द्वारा कई वीडियो में कहा गया है कि Normalization में नंबर कटेंगे। ऐसे बहुत से प्रतियोगी छात्र हैं जो कई प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रतिभाग करते हैं, उनका कहना है कि नंबर नहीं कटेंगे, Normalization में नंबर नहीं कटते हैं। मैं साक्ष्य के साथ पूरी जानकारी देने जा रहा हूं, क्योंकि मेरे द्वारा आपसे वादा किया गया था कि मैं जानकारी ढूंढ रहा हूं और कई बार मेरे द्वारा कहा गया है कि नंबर कटेंगे तो कटेंगे, इसमें दो राय नहीं है, चाहे एक नंबर कटे या दो नंबर कटे या तीन नंबर कटे या बारह नंबर कटे, नंबर कटेंगे तो कटेंगे। उसका एक रेशियो होता है, रेशियो के आधार पर नंबर घटेंगे और बढ़ेंगे। प्रथम पाली के कटेंगे या द्वितीय पाली के कटेंगे, इसके बारे में चर्चा नहीं करूंगा, लेकिन इतना मैं साक्ष्य दूंगा कि नंबर कटेंगे या नहीं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। साथ साथ दूसरी खबर मैं आपको बताऊंगा, पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे सभी को पेंशन दो हज़ार बाईस से। किस सरकार के द्वारा किया जाएगा, किस पार्टी की घोषणा है, इसके संबंध में पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा। एक महत्वपूर्ण खबर दूंगा tablet को लेकर। योगी सरकार के द्वारा युवाओं को tablet देने का ऐलान किया गया है। किसे मिलेगा, किसे नहीं मिलेगा, कितने लोगों को मिलेगा और कितना बजट पास हुआ है, इसके संबंध में इस वीडियो में आपको जानकारी मिलेगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे UPSSSC PET परीक्षा Normalization को लेकर नंबर घटेंगे या नहीं घटेंगे, कटेंगे या नहीं कटेंगे। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, सवालों के सही जवाब देने पर भी मिल सकते हैं कम नंबर। मान लीजिए सत्तर क्वेश्चन हमने किया और सत्तर मेरे सही हैं, तो सत्तर नंबर मिलना चाहिए। क्यों मुझे पैंसठ नंबर मिलेंगे, क्यों मुझे चौंसठ नंबर मिलेंगे? मुझे तो सत्तर चाहिए तो सत्तर चाहिए। नंबर क्यों काटा जा रहा है? क्योंकि दो या दो से अधिक पालियों में जो भी परीक्षा UPSSSC के माध्यम से कंडक्ट कराई जाएगी, सभी में Normalization की प्रक्रिया अपनाई जाएगी। और Normalization के कारण आप जितने क्वेश्चन करेंगे, जितने क्वेश्चन आपके सही होंगे, उतने नंबर आपको नहीं मिलेंगे। या आपके रेशियो पर डिपेंड करेगा, आपके क्वेश्चन पर डिपेंड करेगा, आपकी गलती पर डिपेंड करेगा, आपके अटेम्प्ट पर डिपेंड करेगा और आपके डिफिकल्टी पर डिपेंड करेगा कि आपके कितने नंबर बढ़ेंगे और कितने नंबर कटेंगे। जानकारी देता हूं, फैक्ट देता हूं, आपको समझाने का प्रयास करता हूं। इसमें लिखा हुआ है, इस परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को सही जवाब देने के बाद भी पूरे नंबर नहीं मिलेंगे। दरअसल UPSSSC द्वारा पीईटी के लिए जारी किए गए नोटिफिकेशन में पहले ही साफ साफ बता दिया गया था कि अगर ये परीक्षा एक से अधिक पालियों में होगी तो इसमें Normalization की व्यवस्था लागू होगी। आप सभी को पता है कि चौबीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को पीईटी दो पालियों में आयोजित किया गया था।
इसलिए इसमें भी Normalization की व्यवस्था लागू होगी। ऐसी स्थिति में ये संभव है कि आपने जितना प्रश्न किया है, जितने प्रश्न का उत्तर दिया है, जितने प्रश्न आपको सही हैं, उन सभी के नंबर आपको नहीं मिलेंगे, कुछ नंबर कट सकते हैं। तो जो मेरे द्वारा कई दिनों से आपसे कहा जा रहा है, वही खबर आपको प्रत्यक्ष देखने को मिल रहा है, वही आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। मैं झूठ बोलने का काम नहीं करता हूँ, हमेशा सही और सटीक जानकारी देता हूँ। मैं वादा किया था कि आपको साक्ष्य के साथ जानकारी दूंगा, तो आपको साक्ष्य के साथ जानकारी दे रहा हूँ। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, अमर उजाला में यह खबर आया है, कल की खबर है और मेरे द्वारा कई सप्ताह से यह बोला जा रहा है कि नंबर कटेंगे तो कटेंगे। कुछ महानुभावों का कहना था कि Normalization में नंबर कटते नहीं हैं, बढ़ते हैं। जब कटेंगे नहीं तो समतुल्य कैसे किया जाएगा और बढ़ा देंगे तो आप तो उनसे आगे निकल जाओगे। तो सवाल है कि समतुल्य कैसे किया जाएगा, उसका एक रेशियो होता है। जितने आपने अटेम्प्ट किए हैं, जितने आपके गलत हैं, जितने आपके सही हैं और किस पाली में कितने ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, सबको देखने के बाद एक फार्मूला होता है, उसी फार्मूले के आधार पर Normalization किया जाता है। जिसके नंबर कटने लायक होते काट दिए जाते हैं और जिसके नंबर बढ़ाने लायक होते बढ़ा दिए जाते हैं। या पालियों पर निर्भर करता है, डिफिकल्टी पर निर्भर करता है, क्वेश्चन अटेम्प्ट पर निर्भर करता है, गलतियों पर निर्भर करता है, सब पर निर्भर करता है। तो आप इंतजार करिए, जो मैं आपको बता रहा हूँ, फैक्ट बता रहा हूँ। आप अपनी स्क्रीन पर सबूत देख सकते हैं। मैं फर्जी खबरों से दूर रहता हूँ, ऑथेंटिक जानकारी देता हूँ। वादा किया था तो दो दिन के बाद मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। अगली खबर पंद्रह सौ रुपये पेंशन को लेकर है। क्या पंद्रह सौ रुपये पेंशन मिलेंगे? कि सरकार के द्वारा पेंशन देने का ऐलान किया गया है। आपको मालूम होगा कि दो हज़ार बाईस में विधानसभा चुनाव है, चुनाव बहुत ही नज़दीक है, सभी पार्टियों के द्वारा घोषणा की जाएगी। सवाल है, जिन्होंने घोषणा की है, क्या इसके पहले पेंशन दे रहे थे? तो हाँ, पाँच सौ रुपये पेंशन दे रहे थे पर मंथ। समाजवादी pension Yojana के तहत पाँच सौ रुपये पेंशन मिलता था। एक साल में छः हजार रुपये आपको पेंशन के तौर पर दिया जाता था। वही काम मोदी जी कर रहे हैं, दो दो हजार रुपये इकट्ठा करके एक साल में दे रहे तब भी छः हजार रुपया हो रहा है। और समाजवादी पेंशन के जरिए आपको जो है पाँच पाँच सौ रुपये पर मंथ मिलता था, तब भी आपका छः हजार रुपये हो रहा है। बात को समझिएगा, मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। छः हजार तब भी हो रहा है और अब भी हो रहा है। अब सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने ऐलान किया है, अगर हमारी सरकार दो हज़ार बाईस में बनती है तो पाँच सौ रुपये से बढ़ाकर पेंशन पंद्रह सौ रुपये पर मंथ कर दिया जाएगा। यानी कि आप जोड़ सकते हैं कि एक वर्ष में आपको कितना पेंशन मिलेगा, एक वर्ष में आपको कितना पेंशन मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा। जो सरकार के द्वारा छः हज़ार रुपया दिया जाता है उससे ज़्यादा होगा या नहीं होगा, आप लोग अपना दिमाग लगाइएगा। तो दो हज़ार बाईस में किसकी सरकार बनेगी अभी निर्णय कर पाना मुश्किल है, आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किसकी सरकार लाएंगे। आपको जो पसंद होगा उसे वोट देंगे, उसी की सरकार आएगी। जब सरकार आएगी तब आपको पेंशन मिलेगा, सरकार नहीं आएगी तो पेंशन मिलेगा या नहीं मिलेगा इसकी कोई गारंटी नहीं। सरकार नहीं आएगी तो पेंशन कैसे मिलेगा? तो जो वर्तमान सरकार आएगी, यानी कि बीजेपी है, रिपीट करती है बीजेपी, तो बीजेपी के द्वारा क्या घोषणाएं की जाती हैं, घोषणाएं पूरी की जाती है नहीं, या तो बीजेपी पर डिपेंड करेगा।
एक महत्वपूर्ण खबर है उत्तर प्रदेश की योगी सरकार के द्वारा किए गए ऐलान को लेकर। बहुत ही अच्छा ऐलान है, सराहना की जानी चाहिए। अगर योगी सरकार के द्वारा जो ऐलान किया गया है उसे पूरा कर दिया जाता है तो खुशखबरी है। मैं आपसे बताना चाहता हूं, योगी सरकार ने ऐलान किया है कि एक करोड़ युवाओं को tablet दिया जाएगा, जिसके लिए तीन हजार करोड़ का बजट पास किया गया है। tablet किसे मिलेगा, पात्रता क्या है, इसके संबंध में आप लोग जान लीजिए। छात्र उत्तर प्रदेश का स्थायी निवासी होना चाहिए। छात्र ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, टेक्निकल या डिप्लोमा में अध्ययनरत होना चाहिए। आवेदक की वार्षिक आय दो लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। इस योजना के लिए आवेदन केवल सरकारी स्कूल का छात्र ही कर सकता है। दस्तावेज क्या चाहिए? दस्तावेज में आधार कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, मार्कशीट, आय प्रमाण पत्र, बैंक खाता विवरण, मोबाइल नंबर, पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ। तो इसमें जो महत्वपूर्ण बात लिखी हुई है कि आवेदक की वार्षिक आय दो लाख रुपए होनी चाहिए। आपको इसके लिए आय प्रमाण पत्र बनवाना पड़ेगा। दूसरी महत्वपूर्ण बात लिखी हुई है, इस योजना के लिए प्राइवेट छात्र आवेदन नहीं कर सकते, गवर्नमेंट कॉलेज के छात्र आवेदन कर सकते हैं, लेकिन आय दो लाख होनी चाहिए। दो लाख से अधिक होगी तो आपको tablet नहीं मिलेगा, इस योजना से आप बाहर हो जाएंगे। साथ साथ बताया गया है कि छात्र उत्तर प्रदेश का होना चाहिए, यानी कि दिल्ली का कोई छात्र, उसका मूल निवास दिल्ली है और उत्तर प्रदेश में पढ़ाई कर रहा है तो उसको इसका लाभ नहीं मिलेगा। लाभ उसी को मिलेगा जो उत्तर प्रदेश का मूल निवासी होगा। साथ साथ छात्र ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, टेक्निकल या डिप्लोमा में अध्ययनरत होना चाहिए, तभी इस योजना का लाभ मिलेगा, अन्यथा नहीं मिलेगा। तो योजना का लाभ लेना है, अगर आपके पास इतनी सारी पात्रताएं हैं तो आप tablet पाएंगे, अन्यथा tablet से बाहर हो जाएंगे। तो आप लोग इस समय से तय कर लीजिए कि आपके पास इतनी योग्यताएं, पात्रताएं हैं या नहीं हैं। अगर पात्रताएं हैं, पात्र हैं, तो आपको tablet का लाभ मिलेगा। अक्टूबर नवंबर तक आपके हाथ में tablet आ जाएगा, जैसा कि सरकार ने कहा है अक्टूबर से वितरण शुरू हो सकता है। तो इसी प्रकार के ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेट कर वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।